तो वहीं शत्तिकदर में कोरोना वाइरस COVID-19 का एक और मरीज सोंवार को मिला इस तरहार राज़ में आप तक कोरोना पॉजिटिव के आठ मरीज सामने आ चुके हैं कोरोना वाइरस से संक्रमेट से 27 वर्षी युवा कोरोना का पॉजिटिव पाया गया है जो की कोर्बा का रह आप मरीज को मंगलवार को इंस में भरती कराया खुआएगा तो आपको बता दे कि आज मरीज को भरती कराया खुआएगा पॉजिटिव मरीज को बढ़ी खबर आपको सब्सक्रमेट से बता रहे हैं कहां पर इससे पहले काफी बड़ी संख्या में रिपोर्ट्स भेजी गई थी जो की नेगिटिव पाई गई थी पहजारा था कि शकुषगण के लिए एक राहत भरीजास ओ सकती है बावजिब इसके अब एक और मरीज सामने आने के बाद शकुषगण के लिए ये परिशानी का समफ़ पन करता है कि शकुषगण में कोरुना पॉसितिव मरीजों की संख्या अब बढ़ कर आथ को किसी है पूर्मा और नाच्वान गाउ में एक-एक मरीज बिला है और कोरुना वाइरस संक्रमें तर यूवक के उम्रेट 20 वर्च पताईशा रही है और यूवक लंडन से वापस वाटा था जिसके बाद इसे कॉरिंटाइम में रखा गया है तोरान यूवक में कोरुना वारे संक्रमें के लक्षण उभाने पर टेस्ट कराए गया जिसका नतींजा पॉसितिव निकला मरीज को आज एंच में आज बिद कराए खाएगा पुजेश में आप तक मिले कुरूना कंसर में ता आज मरीजों में राइपोर में च्वार भिलाई बलास को रुकूर का आल राजवान डाओं में एक-एक मरीज सामिल है अब तक मिले आज पॉसितिव मरीजों में एक मनोज सिंग बगेल हमारे साथ में जूर गया है मनोज जैसा कि एक बड़ी संख्यों में रिपोर्ट आई थी सारी नेगिटिव थी तो उसके बाद चतिजगर के लिए एक राहत भरी सास थी पर एक बार फिर से अब कोरोना का पॉजिटिव मरीज मिल गया है तो कह सकते हैं कि लिए फिर से बुष्किले बढ़ गई है अब इसकी तो और पर जैसे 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 जास रिपोर्ट आ रही है वैसे नए मामलों पर खुनासा भी हो रहा है कई लोग वारेंटाइन में रखे हैं जिनकी रिपोर्ट आने पासी है और किसी के बंदे नजर कल रास को एक केस म में आया है कोर्बा में एक खासी जो लंड़न से लॉट कराया था उसकी जांट की तो उसका रिपोर्ट पाजिटिव है जब की आस्थर जनक बात यह है कि उसकी गद्वी नियां सामान नहीं है ना उसको बुखार है ना उस तरह से सरदी खांची है इसके बात भी जब उसक केस आये हैं उनमें चार केट जो है वो लंड़न से लॉट कर आने वाले साथ शात्राओं का हैं तो सबसे ज़्यादा जो अभी की मावना दिख रही है लंड़न से करीब 77 लोग आये हैं जिनकी सूची सर्कार में जारी की है और इन सब की जहांट करने की मिदेश परसों रा जो लिए गए हैं और इनकी जाट में एक और नया केस मिला है जो कि जो साथ रहे हैं पूर्बा करने वाला है और उसको आज एम्स लाकर उसका इलाज करने की बात जो है स्वास्वागने कही है तो इस तरह से कुल 8 पॉजिटिव केस पाए गये हैं और अभी कई जान्ट होन कि जो कम उम्र के लोग हैं अगर उन्हें कोरोना होता है तो वह अपने आप ठीक हो जाएगा पर यह जो जूबा कभी मिला है उसके उम्र महद 26 साल बताई जा रहे हैं तो जो उम्र के दाएरे थे वह कहीं ने कहीं तूपते हुए दिखाई दे रहे हैं आप निशित तोर प यह बताएगा है कि उसका जो लड़का है वो ट्राइविंग का काम करता है वो एक करीद परिवार से है रामनगर में रहता है और उसके उम्र साथ साल आई जा रही है उसके जो बच्चे हैं वो दोनों बच्चे ड्राइवर हैं तो एक जो ड्राइवर है बच्चा वो किसी विदेश से लौटे हुए आप 20 की गाड़ी चलाता था तो ऐसा माना जा रहा है कि उससे वो संक्रमित हुआ होगा तो इस तरह से जो आठ केस है उसमें साथ केसे हैं जो विदेशों से आने के बाद पाजितिव पाए गए हैं और केवल एक केस ऐसा है जिसकी कोई विदेश की हिस्ट्री नहीं है और उसको जो है अपने बच्चे से संक्रमण होना बताय जा रहा है तो इस तरह से आठ मामले हैं और यह राहत की बात है कि जो इस्थानी इस्था पर संक्रमण नहीं हुआ सबसे जादा तर्व सरकारी सी बात चे रही है और आम लोग भी इस तरह हैं कि जो कम्यूंटी इंफेक्शन है वो नहीं हो समुदाय की बीच से इंफेक्शन होगा तब सिर जाकर इस ती बिगड़ सकती हो उसके पास समालना मुस्किल हो सकता है यही वज़ा है कि कल बात एक बार पिर मुख्यमंदी ने प्रदेश की जंदा को संबोधित किया और उस प्रदेश के लागडाउन का पीरियक्शन हो चुका है और इस दोरान सभी ने बहुत अच्छा सही हम का परिचे दिया सभी ने लियमों का पालन किया सोचल डिस्टेंसिंग का पालन किया और यदी यह जो ट्रेंड है यह दो हफते और रहे तो इससे कोरोना के खिलाफ नला प्रदेश वासियों कि आपकी जानकारी में जितने लोग ऐसे हैं जिनको भूख की समस्या है जिनके पास खाने को नहीं है उनको खाना उप्लद कराएं यदी संभा हो तो एक जागुख नागरिक्शन होने जिना पे आप खुद उनको बोजन उप्लद कराएं और यदी मैंसे जो है सोसल डिस्टेंसिंग का जो कि लिए बताए गया तीन हमतेगा वो पूरा होगा और इसके बास खिसी में काफी जो है सकारात्मक पुरा रहे होगा जे चली मनों जी तमाम जानकारी साशा करने के लिए बहुत सुक्रिया आपका